चलिए, वेरी वेरी गुड इवनिंग। आज amalgamation में एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन करने वाले हैं और फिर देखते हैं आगे क्या रहता है। आराम से करेंगे, कोई जल्दी भागा दौड़ी नहीं है। लास्ट क्लास में आपको कुछ कॉन्सेप्ट सीखा था। एक ये क्वेश्चन करना है ना हमें, swapping method, intrinsic value method ना, intrinsic value मेथड ये सीख लेते हैं, ठीक है। इसके बाद फिर हम एक जर्नल एंट्री सीखेंगे बुक्स ऑफ बायर का, और वो पूरा क्वेश्चन करने वाले हैं आराम से, टाइम लगेगा उसमें बट करेंगे पूरा। फैन ऑफ कर दो इसको, चला देना, एम सी बी ऑन है देखना, ऑन कर दो उसको, सब चला के एक, ठीक है बढ़िया है, ऑन करना नहीं, अब तो ठीक करके गया होगा वो पानी को, कल ही तो गया ठीक करके। चलिए सर, मेथड ना बड़े सारे आ जाते हैं और मैंने ऑब्जर्व किया है कि ये ना क्वेश्चन जो है मेथड बोल बोल के ज़्यादा डराते हैं बच्चों को, इंस्टेड ऑफ मेरे हिसाब से किताब वालों को सिखा देना चाहिए कि भैया ये चीज़ इतनी होती है, बड़ी सीधी सी बात है। उन्होंने मेथड निकाल दिया, स्वैपिंग मेथड, मतलब स्वैपिंग तरीके से किया जाएगा या इंट्रिंसिक मेथड, अलग अलग चीज़ें। अब देखिएगा इसके अंदर आप इंट्रिंसिक के ऊपर बिल्कुल फोकस ना करें, इसका निकलता कैसे है परचेज कंसिडरेशन, वो बस सिंपल सी बात देखनी है। यहाँ पे एक तरीका और होता है, हम बोलते हैं कि भाई कहता है यहाँ पे प्रतीक्षा लिमिटेड, एक कंपनी है प्रतीक्षा लिमिटेड और एक है निधि लिमिटेड। प्रतीक्षा लिमिटेड ने एग्री करा टेक ओवर निधि लिमिटेड, इसका मतलब प्रतीक्षा लिमिटेड निधि लिमिटेड को खरीद रही है, तो ये सेलर कंपनी है, बिकने वाला, और ये कौन है, बायर। ये सेलर कंपनी और ये बायर। अब इसके अंदर देखा जाए इसके अंदर देखा जाए तो भैया बायर कंपनी इसको कुछ पेमेंट करेगा। बायर कंपनी ने बोला भाई तेरे को जितने तेरी कंपनी में शेयर है ना उतने मैं तुझे शेयर पेमेंट कर दूंगा, बात खत्म, लेकिन मैं अपनी कंपनी के तुझे शेयर्स दे दूंगा। कहता है मैं तुझे अपनी कंपनी के क्या करूंगा, शेयर्स दे दूंगा। बहुत सिंपल सी बात है। हुआ ऐसा तो हमें क्या करना पड़ेगा, शेयर्स देने के लिए हमें इस कंपनी का शेयर्स का वैल्यू निकालना पड़ेगा और इस कंपनी का भी शेयर्स का वैल्यू, दोनों कंपनी का हमें शेयर्स का वैल्यू निकाल लेना चाहिए पहले। कैसे निकालेंगे दोनों कंपनी का शेयर्स का वैल्यू? देखिए, एक कंपनी दूसरी कंपनी का एक ही बार में निपट निकल निपट जाएगा। एक पहली कंपनी कौन सी है, बायर कंपनी का नाम पी लिमिटेड और ये एन लिमिटेड। परचेज कंसिडरेशन, यहां पे एसेट्स लिख देते हैं, वही सारे एसेट्स के मार्केट वैल्यू और उसमें से लेस कर देंगे लाइबिलिटी, कहीं ना कहीं नेट एसेट्स के जैसा ही बनेगा ये। तो सर सारे एसेट्स अगर लिख दें हम तो एसेट्स में क्या है, फिक्स एसेट्स, नीचे कुछ वैल्यूएशन दिया नहीं है, कहता है बुक वैल्यू के बेसिस पे निकालो, तो F A fix assets sir साढ़े तीन लाख और नीचे का डेढ़ लाख, तो इसका साढ़े तीन लाख और दूसरे का डेढ़ लाख। इसके बाद इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट में दो लाख पचास हजार और इसमें है ही नहीं तो छोड़ दो। इसके बाद करंट एसेट्स, करंट एसेट्स देखा जाए तो तीन लाख और इसमें देखा जाए तो एक लाख। लो जी ये टोटल एसेट्स आ गया। लाइबिलिटी में कहानी वही है, ये जो दे रखा है इसको नहीं लेना, इसको नहीं लेना, इसको नहीं लेना, इसको नहीं लेना, बाकी इन दोनों को ले लेंगे। सेम यहाँ पे इसको नहीं लेना, इसको नहीं लेना और ये दोनों ले लेंगे हम। तो पहले डिबेंचर ले लेते हैं। सर डिबेंचर जो है वो एक लाख पिछहत्तर हजार, इस कंपनी के अंदर डिबेंचर है ही नहीं। अब बात कर लेते हैं क्रेडिटर, क्रेडिटर की बात करते हैं तो इस कंपनी में क्रेडिटर है कितने, पचास हजार। यहाँ करंट लाइबिलिटी दे रखा है, करंट लाइबिलिटी एक लाख पच्चीस हजार, क्रेडिटर थोड़ा ऊपर जाएगा।
ये वाला तो हो गया डिबेंचर, और ये इसमें आते हैं बिल्स पेबल, थोड़ा ऊपर नीचे कर दिया कोई बात नहीं, बीस हजार, और कुछ तो है नहीं। अब आप इसका ना वैल्यू निकालिए, कैसे वैल्यू निकालेंगे, साढ़े तीन लाख और ढाई लाख, चार दो छः और तीन, और ये आ जाएगा ढाई लाख। आपको क्या करना है, नौ लाख में से इनको माइनस कर देना है, मैंने लिखा है लेस कर देना है, तो कितने बचे, छः लाख, और इसका वैल्यू बचा ढाई में से आप सत्तर माइनस करोगे तो एक अस्सी। अब मुद्दे की बात है कि हमें निकालना होगा इस कंपनी का value of share, value of shares. Sir value of shares कैसे निकलेगा, उस कंपनी की टोटल वैल्यू क्या है। इस वैल्यू को पता है हम क्या बोलते हैं, इस कंपनी का नेटवर्थ के नाम से भी जाना जाता है। ये इस कंपनी का एक्चुअल वैल्यूएशन भी जाना जाता है। पीसी में यही तो था कि इस कंपनी, पीसी का मतलब क्या था कि सामने वाली कंपनी को कितना पैसा देना है, यानी उसकी वैल्यू क्या है, तो यही रहता था। अब हमें एक शेयर की वैल्यू निकालना है, तो बहुत सिंपल सी बात है, जो हमें दे रखा है हम इसको डिवाइड कर देंगे इसके नंबर ऑफ शेयर से। तो इसके नंबर ऑफ शेयर्स देखो तो बीस हजार, और इसको डिवाइड कर देंगे इसके नंबर ऑफ शेयर से, तो इसके नंबर ऑफ शेयर्स देखो तो नौ हजार है। तो अगर हम पर शेयर वैल्यू निकालें तो ये कितने आ गए, तीस, और यानी कहने का मतलब है सर जो कंपनी खरीद रहा है उसके शेयर्स की वैल्यू कितनी है, जो बायर कंपनी है उसके शेयर्स की वैल्यू कितनी है तीस, और सेलर कंपनी की कितनी है वैल्यू। उसने बोला बड़ी सिंपल सी बात है भैया, तुम्हारे तुम्हें मैं क्या कर रहा हूं अपनी कंपनी के शेयर्स दे दे, तो भाई कितने शेयर्स मिलेंगे वो तो डिसाइड करना पड़ेगा, कितने वैल्यू का शेयर्स मिलेगा तो वो डिसाइड करना पड़ेगा। तो वेरी सिंपल, यहां देखा जाए तो बायर कंपनी का शेयर का प्राइस पर शेयर का प्राइस है तीस रुपए और सेलर कंपनी का बीस रुपए। नंबर की बात करें तो यहां पे इनका नंबर था बीस हजार और नौ हजार। आपको याद होगा जब ऐसा एक क्वेश्चन करा था लास्ट क्लास में कि तेरी कंपनी का एक शेयर का वैल्यू पाँच सौ चालीस और चार सौ चालीस, तो मैंने कहा था भाई तेरी कंपनी का शेयर्स का प्राइस ले लेते हैं, आपको याद दिलाते हैं तो फिर ज़्यादा बेटर रहेगा। शायद कहाँ करा था, अरे इससे पहले करा था, मैं कौन सारे क्वेश्चन कहाँ गए।
ये कर रहे थे, है ना। इसमें क्या कर रहे थे हम, जैसे कि सौ दो सौ बहुत सारे एग्जाम्पल लिए, तो भाई योर यानी तुम्हारी कंपनी का शेयर डिवाइडेड बाय मेरी कंपनी का शेयर्स का प्राइस इनटू में नंबर ऑफ शेयर्स। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, मैं वही करूँगा जो पहले सिखाया था। तो पीसी कितना आएगा, परचेज कंसिडरेशन, मैं बोलूँगा तुम्हारी कंपनी का शेयर्स का वैल्यू बीस रुपए और मेरी कंपनी का, ये तो हो गया शेयर्स की बराबरी। और तुम्हें कितने शेयर दूंगा मैं, नब्बे कर दिया मैंने गलती से, नौ हजार है, तुम्हें कितने दूंगा मैं, अब निकाल लीजिए। कई बार पॉइंट में आ जाएगा तो पॉइंट को इग्नोर कर देंगे। कितने आ जाएंगे, तो भाई साहब ये छह हजार क्या आए, छह हजार, छह हजार, पांच हजार नौ सौ निन्यानवे मतलब छह हजार। यानी भाई साहब हम तुम्हें छह हजार शेयर दे देंगे। तुम्हारे नौ हजार थे लेकिन तुम्हारे नौ हजार शेयर की वैल्यू पता है कितनी बन रही है, छह हजार नंबर। तो मैं तुम्हें शेयर इशू करूंगा, और किस कंपनी का शेयर इशू करूंगा, इशू ऑफ पी लिमिटेड के, यानी छह हजार शेयर और तीस वाले, that is आपको एक अस्सी मिल गया। यानी परचेज कंसिडरेशन तो साहब यही रहेगा इसका, लेकिन इसमें निकालना क्या होता है कि इसको नंबर ऑफ शेयर्स कितने देने हैं ये पता करना मेन बात है, ताकि हम नई बैलेंस शीट बनाएं तो उसमें काम कर पाएं। तो यहाँ पे क्या हुआ भैया, उसको एक लाख अस्सी हजार तो मिलेगा, लेकिन छह हजार शेयर मिलेंगे तीस रुपए के हिसाब से। आप इस सवाल के लिए अगर फॉर्मूला अगर बनाना चाहते हैं, एक थोड़ा सा याद रखने के लिए, रिमेंबर रखने के लिए, तो कर सकते हैं। Seller company company per share divided by buyer company per share, और इनटू में क्या कर दें, नंबर ऑफ शेयर्स किसका, ऑफ सेलर का। ठीक है, ये लगाइए फॉर्मूला और आ जाएगा, ये फॉर्मूला लगाइए और आ जाएगा। जितने बच्चे नए ज्वाइन हुए ये चैप्टर थोड़ा सा उनको समझ में आए ना आए ये नहीं कह सकता, लेकिन हाँ देखिएगा तो डेफिनेटली समझ में आएगा। सर थोड़ा ब्लर हो रहा है तो ब्लर का रीज़न ये है, मेरे पास क्लियर बिल्कुल दिख रहा है, आप एक बार सेटिंग में जाके क्वालिटी एनहांस कर सकते हैं।
बच्चे कह रहे हैं सर इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन amalgamation करना जरूरी है क्या? बहुत जरूरी है, ये यूनिटी अलग है, पेपर का बात तो हम बाद में करेंगे, पहले आप सीख लीजिए, जरूरी है, एग्जाम में आएगा ही आएगा आपका, दोनों ही क्वेश्चंस आएगा, ऑप्शन नहीं रहेगा। मैं ऑप्शन कुछ बच्चों का थोड़ा सा ना, जो देखो क्वेश्चन नंबर चार आया, A part reconstruction, B part amalgamation, और में आएगा A part amalgamation, B part reconstruction. तो किस बात का और हुआ? यानी अगर आप एक चैप्टर छोड़ते हो तो आपके दस नंबर गए। पहले एग्जामिनर करता था कि पंद्रह नंबर और पंद्रह नंबर में चॉइस देता था, तो बच्चे क्या करते थे, amalgamation छोड़ जाते थे। अब एग्जामिनर ने कहा भैया चॉइस में देंगे आपको, चॉइस से मतलब है, इसका मतलब थोड़ी है तुम चैप्टर छोड़ दो। तो वो पार्ट में, क्योंकि अब आपके पेपर छोटे छोटे नंबर में डिवाइड हो गए, इसको समझना पड़ेगा। छोटे नंबर डिवाइड होने पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ गया, लेकिन टाइम नहीं बढ़ाया गया, एडजस्टमेंट वही रखा गया। जैसे अभी पीछे एक क्वेश्चन था, ये निकालना था, दस नंबर का एक सवाल दे दिया और एक रिकंस्ट्रक्शन का छोटा सा डाल दिया। तो इस तरीके से कर लेते हैं, ठीक है।